स्टूडेंट गुड इवनिंग उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में लगभग तीन चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहला ये बात हम सबसे पहले इस बारे में करेंगे कि 2021 में जिन्होंने एडमिशन लिया है, मीन्स करंट में वो स्टूडेंट जो second semester में है, उनके लिए एक काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है। उनके लिए बात करेंगे क्योंकि एग्ज़ाम के नियम में बहुत बड़े बदलाव कर दिए गए हैं कि ताकि हर स्टूडेंट पास हो सकता है, ठीक है। ये नियम है। और एक नियम lucknow university ने एग्जाम्प्टेड का जो नियम था वो ख़त्म कर दिया है, ठीक है। इस नियम पे भी बात कर लेंगे। उसके बाद से एट लास्ट में जानेंगे कि अंडर ग्रेजुएट का एग्ज़ाम कब से होगा और पोस्ट ग्रेजुएट का जो एग्ज़ाम होगा वो कब से होगा, ठीक है। पोस्ट ग्रेजुएट second semester के एग्ज़ाम कब तक होंगे, अंडर ग्रेजुएट के second semester के एग्ज़ाम कब तक होंगे। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि lucknow university का ये जो नियम है, पहले एक नियम आ, आ रहा था कि आप लोगों के रिजल्ट में भी अधिकतर ई बी पी लिख के आया होगा जो लोग एक आध सब्जेक्ट में फेल होंगे। लेकिन अब lucknow university ने ये कहा था, पहले का नियम एक बार थोड़ा सा गो थ्रू कर देता हूँ। lucknow university का पहले का ये नियम होता था, अब पहले अंडर ग्रेजुएट की बात कर लेते हैं फिर पोस्ट ग्रेजुएट की बात कर लेते हैं। देखिए अंडर ग्रेजुएट में तीन तरीके से पूर्णांक होता है, ठीक है। एक होता है पचहत्तर और पच्चीस का, B A B S C B com N E P का रूल है ये। पचहत्तर और पच्चीस का पूर्णांक होता था। यूनिवर्सिटी कहती थी कि बच्चे को पचहत्तर में कम से कम पच्चीस नंबर थ्योरी में लाएगा और पच्चीस में से आठ नंबर लेके आता था तो तैंतीस होता था तभी पास होता था। और यूनिवर्सिटी का पुराना नियम ये था कि जब तक बच्चा पचहत्तर में पच्चीस नहीं लाएगा तो क्या किया गया था, मार्कशीट में जीरो दे दिया गया था। फिर जब नंबर आया तो पता चला कि उसका इतना ही नंबर इसलिए फेल किया गया, ठीक है। लेकिन अब lucknow university ने इस नियम को कर दिया ख़त्म। चलो बाय बाय, जाओ तुम, तुम्हारा काम ख़त्म हो गया, अब हर बच्चा हो जाएगा पास, ठीक है। क्यों होगा वो भी बता देते हैं। वही हाल पीजी में lucknow university का नियम था। जैसे lucknow university का पीजी का जो मतलब होता है, इंटरनल होता है तीस नंबर का, एक्सटर्नल एग्जाम मतलब थ्योरी एग्जाम सत्तर नंबर का होता है। तो lucknow university कहती थी कि सत्तर में चौबीस लेके आओ तभी तुम पास होगे, वरना तुम्हें फेल मानेंगे, ठीक है। दोनों को आपने गो थ्रू कर लिया, दोनों को देख लिया। लेकिन अब जो न्यू रूल आया, न्यू रूल देखिए क्या कहती है lucknow university। न्यू रूल में lucknow university ने ये कहा है, आपके सामने एक शर्त रख दिया है। चलो मान लिया कि आप हंड्रेड नंबर का दोनों का पूर्णांक है, यूजी में भी और पीजी में भी, ठीक है। दोनों का मतलब मैक्सिमम मार्क्स हंड्रेड मार्क्स होते हैं हर सब्जेक्ट के। अब lucknow university कह रही है जो ये हो गया एक्सटर्नल और प्लस इंटरनल, ठीक है, इन दोनों को मिला के, जैसे मान लो इंटरनल में टीचर बीस नंबर दे दिया है, ठीक है, पच्चीस में बीस नंबर मिल गया, और यहाँ तुम अगर तेरह नंबर पा गए हो तो अब तुम फेल नहीं होगे। अब टोटल तुम्हारा हो गया तैंतीस और तुम हो गए पास, ठीक है, अब तुम्हें कोई दिक्कत नहीं है। वही हाल lucknow university के पीजी कोर्सेज में जो है, पीजी कोर्स, पीजी कोर्सेस में जो है, अब 70 में 23 नंबर 24 नंबर लाने ज़रूरी नहीं है। 70 में लिखा रहता है कि 24 मिनिमम नंबर लाना है, लेकिन अब ये नियम कर दिया गया ख़त्म। अब lucknow university ने सेम यहाँ भी कहा है external plus internal, means internal में मान लीजिए आपको lucknow university में 30 आउट ऑफ 30 किसी को नहीं मिलता है, बहुत मिलता है तो 28 मिल जाता है, तो 28 और नंबर यहाँ लेके आओ, 5 नंबर परीक्षा में कॉपी करके आओ, तो हो गया 33 नंबर। 33 नंबर लेके आओगे तो तुम हो जाओगे पास, ठीक है। ये नियम काफ़ी अच्छा होगा। ये नियम उनके ऊपर लागू होगा जो इस समय के करंट में second semester में होंगे, ठीक है। मतलब 2021 में एडमिशन लिए हैं, ये सिर्फ उनके लिए लागू होगा। और जिन्होंने मन थक गया है उनका कि रहने दो भैया, 3 में फेल हो गया हूँ, अब एडमिशन नहीं लूँगा, तो भाई आपके लिए बहुत अच्छी खबर है, आप साल मत बर्बाद करिए, पढ़ाई कंटिन्यू करिए। lucknow university ने आपके लिए नियम बदल दिया है, ठीक है, उनसे बस यही कहना चाहूँगा हूँ, ठीक है। उसके बाद से एक रूल चलता था बच्चों कि lucknow university का एक पुराना रूल होता था कि अगर आप 2 सब्जेक्ट से ज़्यादा में फेल होते थे तो आपको क्या करना पड़ता था, पूरा एग्जम्प्टेड देना होता था। लेकिन अब lucknow university कह रही है अब बच्चे को एग्जम्प्टेड नहीं देना पड़ेगा, मतलब 6 के 6 पेपर नहीं देना पड़ेगा। अब उसको अगर मान लो 33 नंबर से कम है, जैसे 3 पेपर में, तब 3 पेपर उसको देना पड़ेगा। पहले क्या होता था कि 2 पेपर है तो 2 पेपर बैक हो जाता था, और तीसरा जैसे लगता था वैसे क्या होता था, 6 पेपर देना पड़ता था स्टूडेंट को। तो अब ऐसा नहीं है, बच्चा जितने सब्जेक्ट में फेल होगा सिर्फ उतने का बैक पेपर देगा। लेकिन हाँ, बच्चे के पैसे जाएँगे, पैसे इस बात से जाएँगे कि एक बैक पेपर का जो lucknow university चार्ज लेती है वो 1000 रुपये लेती है, ठीक है। तो ये नियम बदलाव किए गए हैं। एक नियम और जान लो बच्चों, lucknow university ने इसके साथ साथ एक नियम और लागू किया है। नियम ये लागू किया है कि जैसे मान लो फर्स्ट सेमेस्टर और second semester, ठीक है, फर्स्ट सेमेस्टर और second semester में अगर लड़का तीन सब्जेक्ट में, तीन सब्जेक्ट यहाँ और तीन सब्जेक्ट यहाँ, तीन में पास यहाँ होगा, तीन में अगर यहाँ पास होता, अगर छः में पास हो गया, छः सब्जेक्ट में पास हो गया, तभी वो थर्ड सेमेस्टर में जाएगा, ठीक है, तभी वो उसको थर्ड सेमेस्टर में एडमिशन मिलेगा, वरना उसे वहीं पे second semester में ही रोक दिया जाए, मतलब थर्ड सेमेस्टर में जाने से उसे रोक दिया जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है कि आपके तीन सब्जेक्ट फर्स्ट सेमेस्टर में या प्लस तीन सब्जेक्ट, मतलब दोनों मिला के आपको छः सब्जेक्ट में पास होना ही होना है। टोटल देखिए पीजी में चौदह पेपर होता है तो चौदह में दो वैल्यू एडेड पेपर होते हैं, तो टोटल बारह पेपर यहाँ होता है, यूजी में भी बारह पेपर होता है, ठीक है। तो बारह पेपर में आपको छः पेपर पास करना है, फर्स्ट में तीन और सेकंड में तीन, तभी आप दूसरे सेमेस्टर में जा पाओगे, ठीक है। ये भी नियम आपके लिए अच्छा हो गया। और ओवरऑल आपका जो होना चाहिए वो थर्टी थ्री परसेंट होना चाहिए, लेकिन जब आप थर्ड सेमेस्टर में प्रमोट तभी किए जाओगे जब आपका दोनों सेमेस्टर का एवरेज कितना होगा, थर्टी सिक्स परसेंट होगा। एक रूल ये भी है, ठीक है। उसके बाद से lucknow university second semester के एग्जाम के ऊपर ये एक बड़ी Update दे दी है, कही है कि पीजी second semester का जो एग्जाम होगा वो सात सितंबर के बाद हम कराने के लिए सोच रहे हैं। वहीं यूजी का जो एग्ज़ाम होगा, यूजी second semester का जो एग्ज़ाम होगा, उसे हम 12 से लेके 14 सितंबर के बाद ही कराएंगे, मतलब 12-14 के बाद ही होगा। मतलब ये मान के चलिए कि 14 सितंबर के बाद ही B A B S C second, B A B S C, B com, B C A जो भी हैं बी एड, सबके 14 सितंबर के बाद होंगे। और चाहे वो लड़का बी एड में पढ़ता हो, चाहे बी ए में पढ़ता हो, चाहे बी एस सी में पढ़ता हो, सबके लिए नियम लागू है। और बी ए बी एस सी की मार्कशीट में नंबर छप चुके हैं। तो बी ए वाले आज क्या करना, अपने मार्कशीट खोल के देखना, बी एस सी वाले जाके मार्कशीट चेक कर लो, तुम लोग के मार्कशीट चेंज होंगे। और बाकी सभी के बी कॉम वाले और जो भी पी जी कोर्सेज में होंगे, जैसे बी एड बी एड जो इतने लोग हैं, उनके जो मार्कशीट होंगे वो सितंबर के पहले सप्ताह तक सभी के चेंज हो जाएंगे। और बी कॉम का जो होगा वो लास्ट वीक ऑफ अगस्त तक चेंज हो जाएगा मार्कशीट। मीन्स अब आपको पढ़ाई करते जाना है, टेंशन नहीं रहेगा, आराम से पढ़ाई करोगे। नहीं पढ़ाई करोगे तो मुश्किलें होंगी, क्योंकि अब lucknow university का अगर इतना भी नियम आप भी अगर चेंज करने की वजह से स्टूडेंट फेल रह जाता है तो बहुत मुश्किल है। ये नियम सिर्फ 2021 में जिन्होंने एडमिशन लिया है सिर्फ उनके लिए है, और 2022 में जो आने वाले हैं उनके लिए है, ठीक है। अब ये नियम काफ़ी अच्छा है। 2018 वाले जो फोर्थ फिफ्थ सिक्स में होंगे उनके लिए फॉलोअप नहीं होगा, जो second semester में सिर्फ उनके लिए ही फॉलो होगा। उम्मीद करता हूँ बच्चों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा यार, क्योंकि 48% लोग ऐसे हैं वीडियो तो देख लेते हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं। घाटा इस बात का होता है कि उन्हें Update नहीं मिल पाती होगी। और रेगुलर जुड़े रहने के लिए हमारे Telegram Channel का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो वहाँ से जाके ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। हम lucknow university की Update आपको सबसे पहले और सबसे तेज़ पहुँचाते हैं, क्योंकि हमें हर वो चीज़ की खबर रहती है, कोई भी रूल हो कोई भी नियम हो, हम आपको सारी चीज़ों के बारे में गाइड कर सकते हैं। अगर आपके पास भी कोई भी ऐसे सवाल हो तो आप हमें मेल के ज़रिए help at the rate L U update dot com पे मेल ज़रूर करिएगा, L U update dot com, ठीक है, इस पर मेल कर दीजिएगा, हम आपके सवालों का जवाब ज़रूर देंगे। थैंक यू सो मच बच्चों।